आज भारत बंद का कॉल दिया गया है जेहां भारत बंद National Confederation of Dalit and Adivasi Organization ने आज भारत बंद बुलाया है भारत बंद क्यों बुलाया गया है और बंद का सर कहां कहां पर दिखाई दे रहा है और किन किन राजनतिक पार्टियों ने इस बंद को सपोर्ट किया है उस सारी जानकारियां आपको यहां मिलेंगी आज आज आपको बंद की एके तस्वीर भी दिखाऊंगी कहां क्या बंद है क्या खुला है यह सारी जानकारिया आपको मिलेगी दरफसर F.E.S.T.R. Action को लेकर सुप्रीम कोज के फैसले के खिलाफ यह बंद का कॉल है और उसका असर बिहार के कई जलों में देखने को मिल रहा है बिहार में प्रदर्शन कारियों और पुलिस के बीच नोग जोग भी देखने को मिल रही है बिहार के जहानाबाद ने सड़क जाम कर रहे प्रदर्शन कारियों को पुलिस ने हटाया बंद का सबसे ज्यादा असर बिहार में दिख रहा है कहीं ट्रेन को रोका गया तो कहीं प्रदर्शनकारी उन्हें फड़क पुतला फूंका सरकार के खिलाफ जम कर नारे बाज़ी की राजस्थान में भी इस बंद का असर दिखाई दे रहा है राजस्थान में तो बंद को देखते हुए आज स्कूल और कॉलेजिस को भी क्लोस किया गया है आपको जानकारी देते हैं एस्पी एस्टी आरक्शन को लेकर सुप्रीम कोच का इतिहाफ से क्वैसला आया ये बान दूसी के खिलाफ बुलाए गया सुप्रीम कोच ने एस्टी आरक्शन में कोटे के भीतर कोटे को मनजूरी दे दी है साथी अदालत में क्रीमी लेयर का भी सुझाव दिया है दलिट संगचनिस का विरोध कर रहे हैं उनके मांग ये है कि सुप्रीम कोच अपने इस पैसले पार पुनर विचार करे बिहार की पूर्णिया में इस बंद का अच्छा खासा असर देखने को मिल रहा है पूर्णिया में प्रदर्शन कारियों ने आज फटक पर टायर जला कर प्रचेस किया और जगे जगे बांस लगा कर बेरिकेज कर दी ताकि गारियों के आवाजाही को रोका जा सके प्रदर्शन कारियों ने सरकार के खिलाफ नारे बाज़ी भी की ये तफ़ीरे पूर्णिया की आप देख रहे हो और केवल पूर्णिया ही नहीं जहानाबाद की भी स्थिति आप देखिए बिहार के जहानाबाद में पुलिस और प्रदर्शन कारियों के बीच नोग जोग होई है आज सुबे से ही प्रदर्शन कारियों ने सवड़क को बलॉक कर दिया जिसे जाम के परिस्टिते पैदा हो गई जबकि आज बिहार में पुलिस भर्दी के परीक्षा है SMA परिक्षार्थियों को एक्जाम सेंटर में पहुँचने में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है पुलिस बढ़ती एक्जाम को देखते हुई पुलिस ने प्रदर्शन कारियों को यहां से हटाने की कोशिश की पुलिस ने पांच लोगों को अपनी हिरासत में भी लिया है दरसल नेगर ठानक शेत्र के होटा मोड के पास प्रदर्शन कारी दो घंटे से बीच रोट पर खड़े थे जिस वज़े से ट्राफिक जाम हो गया पुलिस ने प्रदर्शन कारियों को समझाने की भरसक कोशिश की लेकिन जब ये लोग हाथा पाई पर उतर आये तो पुलिस के पास भी और कोई चारा नहीं था उन्हें भी बल प्रयोप करना पड़ा पुलिस ने कारवाई करते हुए पांच प्रदर्शन कारियों को अपने हिरासत में ले लिया है आईए अब आपको बताती हूँ कि भारत बंद का असर कहां कहां पर देखने को मिल रहा है बात बिहार से ही शुरू करते हैं क्योंकि पूर्णिया के तफ्वीर हमने आपको दिखाए जहानबाद के तफ्वीर आपको दिखाए पटना की एक स्थिती आपके सामने रग दूँ पटना में भी भारत बंद का असर दिखाई दे रहा है प्रदर्शन कारियों ने जगह जगह जाम लगाया है जिससे डफ्टर आने जाने वाले लोगों को दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है भारत बंद के सुमर्थन में बी एस्पी के कार्य करता भी सड़क पर उतरे हैं वो सुप्रीम कोट के एस्पी एस्पी रिसरविशन में कोचे के भीतर कोटे के फैसले का विरोध कर रही है तरफ सुप्रीम कोच की स्वंबिधानिक बेंच ने एक अगस्त को बड़ा फैसला सुनाया था जिसमें F.C.F.T. आरक्षन में कोचे के भीतर होटे को मन्जूरी दी थी इसका मतलब यह है कि अब F.C.F.T. आरक्षन में जातियों को उसके पिछड़े पन के आधार पर आरक्षन दिया जा सकता है और इसी बात का विरोध हो रहा है सुलसलेबार तरीके से आपको बताती हूँ सुप्रीम कोट ने इसके लिए कुछ शर्टे लगाई है सुप्रीम कोट ने कहा यह है कि किसी एक जाती को 100% आरक्षन नहीं दिया जा सकता किसी भी एक जाती के साथ ऐसा नहीं किया जा सकता साथी जाती में उसकी हिस्सेदारी तैय करने से पहले उसका अपना एक पुखता डेटा होना चाहिए तब ही ऐसा किया जा सकता है राजिस्थान में इस सरकार ने एहतियातन स्कूल और कोचिंग सेंटर्स के छुट्टी कर दी है साथी भरतपुर में फिलहाल इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई है अलवर में रोडवीस की बसे बंद है पुलिस के जबान जगे जगे पर गश्ट कर रहे हैं ताकि किसी भी त सुपरीम कोड ने दरशल एक सुझाब दिया और सुझाब ये था कि FCSTR अक्षण में क्रीमी लेयर को लागू किया जा सकता है हाला कि केंदर सरकार ने इसाफ कर दिया है कि वो CST आरक्षर में क्रीमी लेर के फॉर्मिले को लागू नहीं करने जा रहे है प्रदर्शन कारियों के मांग है कि केंदर सरकार सुप्रीम कोट के सुझाव को रद्द कर दे राजस्थान की जोदपूर शहर में भी बंद का सवर देखने को मिल रहा है भारत बंद की वज़े से जोदपूर में दुकाने बंद है सडकों पर सुबह से ही सरनाटा है आपको बता दें सुप्रीम कोट के स्टी आरक्षन में क्रीमी लेर लागू करने के फैसले के खिलाफ इस वक्ते नेशनल कंफेडरेशन ओफ दलित एंट आदिवासी और्गनाइजेशन ने भारत बंद बुला है इसे ना सिर्फ कॉंग्रस पार्टी, समाजवादी पार्टी, बहुजन समाजपार्टी, RJD, JMM और भारत आदिवासी पार्टी का भी सपोर्ट है BSP ने भी भारत बंद का समर्थन किया है BSP सुप्रीमो मायावती ने आज सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट लिखा सुप्रीम कोट के सैसले का विरोध किया मायावती ने लिखा कि BSP का भारत बंद को समर्थन है क्योंकि BSP और कॉंग्रिस जैसी पार्टियों के आरक्षन विरोधी शणियंत्र और इसे निश्च प्रभावी बना कर अंततहा खत्म करने के मिली भगत के वज़े से ही एक अगस दोहसार चौबीस को S.E.S.T. के उपवर्गी करण यानि कोटे के अंदर कोटा उपवर्गी करण और इसमें क्रीमी लियर सुमंधी माननीय सुप्रीम कोट के निड़े के बिरो दिन में रोश है और आक्रोश है और इसी को लेकर उन्होंने भारत बंद के सुमर्थन के बात कर दी